एक हजार पांस सो करोड रुपए इतने रुपियों से तो रुपियों का पहाड बन जाएगा अरे पहाड से मुझे याद है रिशी कॉंडा से भीमली के रास्ते पर पहाडों पर एक बलखाता मोड मिलता है बिल्कुल लॉंडिया की कमर जैसा ठीक उसी मोड पर हमारी दस से कड़ की जमीन है बिट्टू वहाँ पर बैटकर दिल्ली मेरे पैरों के नीचे तब ही नजर आती थी बजबन में मैं वहाँ बैटकर यही मज़ा लेता था अगर मुझे सी एम की कुर्सी मिल जाए तो मुंबई भी अगरी मेरे पैरों तले तब ही नजर आएगी पर उसके लिए मेरे पास पावर होना चाहिए है लो आ गया इसके लिए कम से कम हमें हजार करोड तो चाहिए ही मिल जाएंगे बस एक हजार आपसे ये उमिद नहीं थी रिस्क उठाए हम और मलाई खाओ आप अकेले देखा अपने भाई को बिलकुल खुझली वाला कुझता है ये तुमारा भाई सिर्फ पैसे चुराने का रिस्क लेगा पर उसकी जान कौन बचाएगा है ये ट्रेवल मूर्ती है इंडिया का नंबर वन ट्रेवल एजेंट ये वीजा और पासपोर्ट बनाएगा तुमारा जिससे तुम लोग 24 गंटे में देश से भाग सको और तुमारे 500 करोड रुपे अगले 48 गंटों में तुमारे स्वीज बैंक अकाउंट में होगे साहला आवकाद दिखाता है ए लाला कार में तुम्हें टायर ब्रेक सीट और स्टेरिंग दिखाई पड़ती है लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है पेट्रोल और अगर वो ना हो तो कार एक टीन का डपा है मैं हूँ पेट्रोल लाला मना की बैंक लूटने में बहुत रिस्क है पर रिस्क तो लाइफ के हर मोड पर होता है लौकर तोड़ने में हम माहिर है उसकी कीमत हम लोग लेंगे और हमें जेल से दूर रखने में ये माहिर है बताओ कब करना है आज शुकरवार है सोमवार की सुभाई ये सारा पैसा कमाने में टाइम लगता है चुराने में नहीं समझे है हमें इसके लिए आठ नए छोकरे चाहिए जो एक दूसरे को ना जानते हूं लेकिन किसी को पता ना चले कि ये मेरा प्लान है और कल जब बैंक खुले तो वहां चिलर के अलावा एक भी नोट नहीं मिलना चाहिए समझ गए लेकिन वहां के सिक्यारिटी बहुत टाइट होगी मेरे प्लान पे किसी का बाप भी पानी नहीं फिर सकता आज कल तुमारे बेटे की जुबान बहुत लंबी हो गई है जानते हूँ भी मदुमक्खी के चटे में हाथ क्यों डाला मदुमक्खी नहीं सांड हो गया आई है अम्मा पराड़ा लाओ ना लाती हाँ दस और खिला दे इसे भेंसा बना दे बाड़ी देखो जरा ऐसे लग की तरह जगता है और दिन में देर तक सोता है ये गदे से घोड़ा तब बनेगा जब जल्दी उठेगा जल्दी तो मुरगा भी उठता है उसे क्या मिलता है लोग उसे खा जाते है ना आखिर तु करना क्या चाहता है बाबा मुझे ये मिडल क्लास लाइफ नहीं जीनी है बस एक चांस चाहिए और मेरी लाइफ सेटल हो जाएगी मैं आम आदमी की तरह मौल के सेल में सामान नहीं लूँगा फिल्म देखने के लिए थेटर के बाहर लाइन नहीं लगाऊंगा फिल्म भी देखो तो रोक के रोक खाली होने चाहिए ये तो तब ही होगा जब तु मैं लगभग एक लाख रुपे कमा लोंगा दो गंटों में एक लाख ये मेरी चार महिनों की तंखा है पूरे एक सो बीस दिन और तु एक सो बीस मिनट में कमा लेगा हां ये कर लेगा हां बढ़ा ही स्मार्ट लाड कर लिए ये रे दस हजार मुझे तो शॉपिंग के दे रहा है तेरी तरह खर्ज करने के लिए नहीं है और अंटी लोग बिग बॉस के घर में क्या हो रहा देख लिया ना ऐसी बात नहीं बिटा हमारे घर में रियालिटी शो देखने का रिवाज नहीं है ये एक लाग रुपे कमाई लेगा ये सूरी तु अब तक पॉंचा क अब लिफ्ट दे सकता है जिस अब रुबिक्स क्यूब आप कहलते हैं कहां जाना है शिक्सर पब पार्टी है पार्टी के लिए पैसे चाहिए है पार्टी करने के अपनी आउकाद नहीं है सर तो फिर आई पील सीजन है ना बेटिंग करने जा रहा हूं इस छोटे से शहर में भी पैटिंग होती है कैसी बाते कर रहे हैं सर जितना पैसा इस पब में एक रात में लगता है उतना तो इस स्टेट का अनियल बजट भी नहीं होगा पुलिस सोती रहती है गया ऐसा ही समझ लीजे सर बैंक पिलुट जाए तो नहीं जाके जब तक उन यहाँ मुझे कोई कुछ नहीं करेगा चोर कभी वर्निंग देंके नहीं आता बस क्या सर सिगरेट पैकेट पर वर्निंग होती है कि उसे पीने वाला मौत को गले लगा रहा है लेकिन मेरी बात अलग है मैं डारेक्ट मारता हूँ लेकिन वर्निंग कभी नहीं देता मुझे इन कलर्स को एक तरफ लाने में एक हफ़ता लग चलता है इस साले ने तो पांच मिर्ट में कर दिया इतनी देर के लगा दी? साले सूरी ने टांग दे दी यार उसी के वेट में यहां आने के लिए लेट हो गया सिचुएशन क्या है? किंग्स 11 पंजाब 192 चैने ने कितना मा रहा है? सी एस के 148 पर फूर धोनी है के गया? खेल रहा है 20 बॉर्ट पे 45 रन तो टेंशन नहीं है बेटिंग रेट दस लगाओ बारा पाओ फोन बंकर यार मैं बाबा को एक लाख रुपए लाने का चैलेंज दे कर आया हूँ ए तु इतनी टेंशन क्यों ले रहा है? धोनी एक छक्का मारेगा तो एक लाख मिलेंगे और नहीं मारेगा तो सिर्फ बारा अजार जाएंगे अबे मेरे पास सिर्फ दस है एंशन मतले मैं जमाल लोगा लिख लो दोनी के एक छक्के पे मेरे बारा अजार लगए आपके हसाब से आज का मैच कौन जीतेगा सर अकर मेरे सोचने से सब हो जाए तो आज तक मैं करोड़ पाती नहीं बन गया होता चाहे ये टीम जीते या वो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता जाके पैसे लागा अबे इसे क्या हुआ है दोनी के विकेट पे इसमें दस लाग रुपे लगाये थे लेकिन उसने मार दिया चौका और इसका बन गया स्टेच्यू थे तक में ग्त दसथ लाग जैने मैं डिधे यार रहा हुए आज मैं तो पहले सही क्रीण बोल्डँ के सो रहा हूं दिख्ज किते में ड़ुअ एड़ूअ ऩ screams ये ये ङैला होऊपर एक लाग रुपे पैतहिया रखना न相信 मेना ये पाप है मेरा ततोनrous आ killer अएह वी यह कितना है, क्या साब, आपको दो नमबर जाने का है क्या, उसे क्यों मारा, मेरे पास बार का लाइसेंस है, वो मेरे कस्टमर है, मैं ये बदाश नहीं करूँगा, तुमार पास सर्स वारंड है क्या, मुझे ये इन्फरमेशन मिली है, एक मेंट पकट रहे, बहुत खजली हो और पूरे का पूरे स्टाफ को इधर भूला के लिए, यहां का इड्रेज भी दे दे उन लोग को, हस का इको रहा है, मैंने को जोक मारा गया, चलाओ, सब की तलाशी लेनी है, ये कोई लाफ्टर जो नहीं चल रहा है, जो तू हस रहा है, हसने की वज़ा बता नहीं तो, आ और अनियल बजट से ज्यादा पैसा लगता है, यही बात सोचकर मैं हसरा था सर, मतलब ये इंफरमेशन देने वाला क्रिमिनल है, सो टका, वो कोई शरीफ मानूस भी हो सकता है, अगर ऐसा होता, तो नाम और नमबर बताता, कोई गुमनाम कॉल था सर, ओके, मी समझ लो, क्र इस से अच्छा मौका और क्या होगा सर, इस बात की क्या गैरंटी है कि वो लुटे रही थे, इतनी भारी बरसात में वो ग्रूप आकर क्यों निकला होगा, शादी होगी, मुहरत नहीं है, टूर के लिए लगज नहीं था, चेहरा चुपाने के लिए मंकी कैप्स थे, काटे आखों में डर था, कोई भी मुस्कुरा नहीं रहा था, और ऐसा सिर्फ तभी होता है, जब हम कोई बहुत रिस्की काम करने के लिए निकलते हैं, मैं कैसे यकेन कर लो, शोड़िये न सर, लॉजिक कोई नहीं मानता, सबको मैजिक चाहिए, इसलिए तो यहां साइंटिस के बजाए, बाबा फी मुस है, प्रभू, चला जाविया, ए, कहा जाना है, माचिस है क्या, हम कितने लोग हैं लगबग दस लोग होंगे मतलब कम पैसा मेलेगा इसलिए तो वायर कट करने के बाद तुछे कट करना है जब अंधेरा होता है आधी रात के बाद तर एक शोर निकलता है काली सी सड़क पे ये आवाज आती है चोर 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 कि जट को चोर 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर वाल przy 12 किर दूड़ी नामल कर दो साइड़ी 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 कि अमाल गद कर दो बूड़ी यंपा भाल हम ये लोकर नहीं खोल पाएंगे हैं जरूर खोलेंगे पर चापी से स्ट्रॉंग रूम में अभी भी स्टाफ को होना चाहिए उनके पास चापी होगी हुआ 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 झाल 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 तुम यहां का दर्वाजा नहीं खोलोगे तो हम तुमारे घर का दर्वाजा खटकटाएंगे अब या तो तुम दर्वाजा खोलोगे या तुम दर्वाजा खटकटाएंगे अब या तो तुम दर्वाजा खोलोगे या तुम दर्वाजा खोलोगे या तुम दर्वाजा खोल यू जा के लोकर को सब को मारतिया ना? तेरा यही प्लान था ना? अंदर आये तो थे 10 लेकिन यहाँ पहुंचते हैं हम बस दो बचे हैं अब यहाँ से कोई यह के बाहर जाएगा तुम मुझे मार देगा ना? हा? क्रेन के ड्राइवर को भी मार दूँगा अब ज़ेंगा क्रेवर को जफलाएग अज़ता क्रेवर के खर्श के रस्परें क्रेवर सब्स्य पेडरएग अब ज़े। अब ज़ेंगा ये क्रेन अभी तक खेल रही है इसी से पैसा उठाया है इसका एंजिन भी ओन है दीवार इससे तोड़ी गई थी एक बड़ा ट्रक इसी रास्ते गया है और उसी पर लदा है पैसा सुन लाला वैया तुम्हारे पीछे पुलिस है थोड़ा सा आगे बढ़कर डंपिंग यार है ट्रेलर वहीं छपा दे कोई सोचेगा भी नहीं कि उस कचरे में करोडों पड़े प्रॉपवड़ दिस कोई है प्रॉप़ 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 थाँ मेरी गाड़ी यहां फ़स कई है तावर को प्रीसी आइबी से लेप्ट मार के तरह अनि लोग कर यह भाया पुलिस आ गई है लाला मैं बर्दर आज को फोन करता हूँ इतना ख्याल रखना कि पैसे नजर ना आए अगर किसी की नजर बढ़े तो उसे वही खत्म करता हूँ मैं वहां पहुच रहा हूँ रवी यहां मेरी मदब कर रहो आपस एक मिनिट इसे संभाली है मैं दो मिनिट में आ रहा हूँ पोड़े के तो अगुठी के बिना तीर चलाना अंगुठी के बिना तीर चलाना और उंगली के बिना ट्रिगर दबाना मुश्किल ही नहीं ना मुंकिन है लाना अगुठी के बिना और यहां आया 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 बोड़ी को फॉरण हॉस्पिटल पहुंचाओ सर पैसा यहीं कहीं आसपास होगा लात परदे मुझ भोल देगा सर अमाउन बहुत बढ़िये आपको अभी ढूनी चाहिए सबसे पहले तु तु यहांसे चले जाओ ने तो खून के इलजाम में फच जाएगा चल जा सरी तुमसे खून हुआ है बैतर है इसे दूर आओ प्रभू सर अभी को घर छोड़ दो ओके ओके सर पुलिस की चार गाड़िया छोड़ने आए थी जरूर बहुत बड़ा क्रिमिनल होगा पुलीस जीप से उतरने वाला हर इंसान क्रिमिनल नहीं होता वी आएपी भी हो सकता है बाबा अपने आपको बड़ा वी आएपी समझता है शकल से तक होनी लगता है जाके आएना तो देख आएना तो मैं रोज देखता हूँ मा कहते हैं हीरो लगता हूँ और बाबा कहते हैं प्राइम मिनिस्टर बन सकता है पी मैं रहा हूँ और चड़ इसको रही है पी मैं प्राइम बाइम प्राइम मैं प्राइम इसकी है पाईम याओे प्लाइएंगे प्लाइएंगे Wennesar अ क्लोड़के पह बंचे और की लिडित कलू़के लिद ड्रयस अ इंचे ज रडे है इस नपन साफल कुर्ट में आग किसने लगा दी इस राथ के ले मैं लेड जान की वाते नहीं लगाए थी नहीं थे भूहर में आ हुं आप दिये, एए! छोड़ूगा नेक तुझे! रवी! नेक छोड़ूगा तुझे! चर्ड आप यहां? रवी, विट्टू फरार हो चुका है प्रभु अर्तीन कॉंस्स्टिबल को मार दिया उसने नेक्स टार गेट तू मो क्रिमिनल्स की नजर से चश्मदीत को बचाने के लिए हम लोग उसका नाम जगा पत्ता सब बदल देते विट्नेस रिलोकेशन प्रोग्राम ऐसे होता है चार-पाच महिन अपना फैमली से दूर रहना होगा बिट्टू पकड़ा जाएगा तब घाला जाना मेरे बाबा तो यही चाहते थे है ना मेरी खोईश तो इतनी सी थी कि तुम एक अच्छी जिंदी की जीओ अब तुम जा रहो सलामत रहो खुश रहो जेश तेरा बाबा तेरसे नाराज नी हो तो बस परिशन ऐसा कुछ नहीं है सर जिस बैंक को लूटा गया उसमें इनके भी पांच लाग से अब इनसे बात तब करूँगा जब पांच महिने में पांच लाग कमा कर दिखाऊंगा बेजदो सर अमेरिका औस्टेलिया दुबाई कहीं पर भी भेजदो चला जाओंगा इतना बजट नहीं है राजा याद असे ज़्याद आमजाबाद भिट सकते हैं एंदाबाद चाराने की मुर्गी और बाराने का मसाला सर आप ये विट्नेस रिलोकिशन प्रोग्राम जैसे लंबे नबे नाम क्यों चोड़ते हैं सर जो जेल से भाग जया उसके लिए अंदाबाद पहुचना कौन सी बड़ी बात है सर आफ फ्लीज मुझे माफ कर दीजे ये काम नहीं करेगा इससे तो अच्छा बिट्टू के जगा मुझे गोली मारी है सर आप मुझे पर विश्वास करते हैं तो मैं आप कोई प्लान बताता है उससे फॉलोग जाए दरसल पेपर में पहली बार फोटो आएगा ना थोड़ी अच्छी दिखने चाहिए एक्सिडेंट के भोटो अच्छी दिखनी चाहिए लॉजिक है सर, सीरियस लुक देता हूँ मरे हुए का एक्स्प्रेशन कैसे है राजा है सही कहरे है सर, डेड लुक देता हूँ एकदम डेड लुक मेरे बाबा बिलकुल सीधे साधे इंसान है सर अगर बिट्टू थोड़ी सी मार पीट कर देता तो वो सब सचुगल देते इसलिए तो, अगर मैं मारा हुआ साबित हो गया तो बिट्टू रिलाक्स हो जाएगा और मैं भी बज़ जाओंगा अमदाबाद में मेरा बैच मेट सी तरह हम रहता है मेरा बेस्ट प्रेंड है मैंने उससे कहा है तुम वहां नौकरी ढूड़ने आ रहा हो तुम उसी के साथ राओगे उसे बिट्टू के बार मैं मत बताना गोड़ डर बोगे वोश्ट इतने साल की सर्विस में आपकी क्रिपास से मैं इस खिलोने का घोड़ा दबाना बिल्कुल भूल ही गया हूँ इससे मेरी भाटे छे ये तो तमने खबर अच्छे ए घोड़ा कहिए घंटी वापस रख आपको केसे पता चला घंटी को पंडित ऐसे ले जाता है लेकिन चोर ऐसे आपको पुलिस में लेई चोरो के स्कूल का प्रिंसिपल होना चाहिए था बजाते रहे स्टेशन पर साढ़े आठ बजे किसी को लेने जाना था ना अरे छोड़ो साढ़े आठ बजे आएगी ट्रेन बहुत टाइम है तब तक भापड़ा जले भी खाने तो उस तरफ यह कौन था क्या पता 845 इसे पकड़ो मुझे रेलवे स्टेशन चाहिए तुम वही हो रवी सीतारा माई पियस जानता हूं मैं राजा का दोस्त पता है सर लेकिन अड्रेस दून लिया कॉफी अभी मिलेगे बाद में लाना कलपू बाद में बात करते हैं यह है रवी लोफर जैसा दिखता है अब अंदर जाकर बात कर इश्क मत लड़ा अपा मेरी च्वाइस इतनी भी बोरी नहीं मेरी बड़ी बेटी होट है सर चूना मत जल जाओगे इसके शादी तैय हो चुकी है मारो जमाई पॉइलड छे इसके साथ तुम जहां चाहो जा सकते हो यह मेरी बाइडी है मनी सा अभी जो तन तनाती गई वो है तनी सा और जिसे तुमने अभी तक नहीं देखा वो है जिगी सा और ये कौन है जिगनेस ओ बड़ी ही सा फैमिली है आपकी और वो चोर है जोध पकला जाता है मैं तो प्यार चुन जा रहा था हाथ भिसल गया हलो टकल अंकल इधर उदर मत देख सारा माली धर दे बैग निचरेक जल्दी जल्दी खोलना हिंदी चिली बाई बाई जब ये भूखा मरने लगा तो मेरा सिरदर्द बन गया अब ये कौन है बताया तो था सबसे चोटी वाली जिगीशा कितने साल की है आठ सार चार महिनत तीन दिन तो क्या पूरी क्रिकेट टिम बनाने का एराधा है शर्म करो लेडिस हैं यहाँ प घर पर मत आया करो पुली स्टेशन ही ले जा रहा था रास्ते में जीब खराब होगी इसलिए यहां ले आया बूख तो नहीं लगी है कौफी पिएंगे चोर जी चीचडी पनखवडाओ सरकारी महमान की महमान नवादी कर रही हो जाओं को किया गया है इसने कभिश्टर सा कि मुझे रूलाई के क्या है पर तुम्हारे रहते यह बोला कैसे नहीं और मैं क्या करूं जीजा जी बेल चुरी काटा चमश तलवार सब कुछ इस्तिमाल कर लिए फिर भी यह टस्से मस्ती हुआ है मैं तो साड़ी चुड़ा के भाग लेता लेकिन इसकी भी यह साड़ी पहनी हुई थी वो कहते है ना सर कलम में बहुत ताकत होती है मैंने सही सोचा था यह सच मुछ बहुत बढ़ा लोफर है पता नहीं अब क्या गुल खिलाएगा फूल भी कोई खाता है भला कोभी का फूल भी तो खाते है घी खाके अपनी मा की जैसे मोटी हो जाओगी मा को मोटी बुला इसका प्यार तो देखो सोटेली होकर भी देखो यह तुम्हारा कितना ख्यान रखती है I love you लाइफ बॉय लाइफ में बॉय नहीं आता तब तक साबन से ही काम चलाओ अरे बेटा परदे के पीछे क्यों खड़ी हो बेटा बाहर तो आओ बाहर ही तो खड़ी हो पापा मुझे तो कभी कोई नहीं देखता वैसे तो तुम्हें भी कोई नहीं देखेगा लाइफ में सेटल होना अंकल उसके लिए चोकरी और नौकरी चाहिए यह ठीक है पहले चोकरी मिल जाए फिर मैं नौकरी डून लूँगा चोकरी पटाएगा कैसे अरे उसका टेंचिन मत लीजे आप चोकरी दिखाएए बाकी मैं समाल लूँगा मेरे पास चोकरी होती तो मैं खुद अपने लिए उसे नहीं पटा लेता आपसे पटेगी और नहीं तो क्या तुससे ज़्यादा एक्सप्रस मेरे पास है क्या फिगर है का है का फिगर अगर हवा चलेगी ना तो आपको भी दिखेगा हवा का हलका सा छोका भी आ तो ये उड़ जाएगी ये जब वो हासी तो आपने उसके दातों की चमक देखी डातों की चमक नहीं बिजली चमकी होगी अंकल मैं एक बार उससे मिलकर आऊँगा जाने की क्या जूरत है तूसे आवार तो आते है कि आरे रवी तुम एम मधु अभी कुछ देर पहले जब आप मुस्कुराएं तो यहां एक चमक सी हुई थी वो इस तार की वज़े से आई होगी इसके दातों पर काड़ेदार तार क्यों लगे क्यूट लग रहे यार मैं अंधा हो गया इसको छोड़ो चलो अपने काम दंदे पर लग जाता हूँ यहां होटल कहा है सेर्व सिग्रल के पॉप वहाँ जाके चाय पीओ हाद की सफाई तुम्हारे पापा क्या करते है शादियां करते हैं वो और तुम्हारी मान सालों पहले गुजर गई ओ सौरी फिर सौतेली वो मुझे टॉचर करती रहती है और कुछ पूरी फैमिली पागल लगती है वहाँ चाय पीए यहां इतनी बरसात हो रही है तो मैंने सोचा चाय मजा आएगा सौरी इसको भी अभी रुकना था अच्छा जब तक बस नहीं आ जाती तब तक चाय पीएंगे तो आ गई बस अपी जोर्नी अपना नाम अप तो अपना नाम बताओं बताओ वह दिखने में कैसी है धासू लड़की है उंबर में तुमसे बड़ी है क्या स्वीट सिक्स्टीन लगती है ओ बाल विवा करो के तुम इतनी जल्दी शादी किसे करनी है कौन शरीफ लड़की तुछ जैसे लोफर के साथ टाइम पास करेगी है क्या कह रहे है सर हमेशा नेगेटिव बाते करते हैं मैं उसकी इतनी तारीफ कर रहा हूं और आप एगए इसे उट पड़ांग बोल रहा है चड़ गई आपको कुछ मत बोली आप मैंने शरीफ लड़की कहा तो तारीफ हुई ना कोई शरीफ लड़की भला बस्टॉप पर किसी अंजान के साथ बात थोड़ी करती है चे बाप बेटी का दिमाग फिर गया है ये तो काम पर लगे अब तुम भी जाओ हमेशा मुझे यहीं पर दिखते हो और कोई काम नहीं करू तो क्या करूं सौफ्टर्वर में सालरी सॉफ्ट है हर्डवर बहुत हार्ड है रियल एस्टेट में रियल घुंड़े भरे हैra इंस्ट्रक्शन में सालरी कम है, बाल तो नौकरी करूंगा तो घरवाले शादी कराएंगे, और दो साल बात वो देखो वैसी हाला तो की, और पांत साल के बाद उसके जैसी. जब तक बस नहीं आ जाती, जया यार, पर तुम्हारे ओफिस तो बस नमर 21 जाती है, अभी मैं शॉपिंग के लिए जा रही हूँ, अरे यार, मुझे लगा बुलाएगी, लड़कियां बुलाती नहीं, लड़के आ जाते हैं, तो इतना परेशान क्यों होता है, सीरियल की हिर करके 30 एपिसोड खेंच, यहां भी गेट अप चेंच होगी, इस पर कितने पैसे उड़ा के आई तू, सिर्फ डेट से रुपे, शॉपिंग पर 25,000 खर्च किये तुमने, नहीं किये सर, तो फिर शॉपिंग की कैसे, मैं ACPC ताराम का रिष्टेदार हूं, पता है, मेरा नाम सुनाना, इसलिए छोड़ दिया इसे, तो फिर ये बिल वो चुका देंगे, आ तो चीटिंग छे, गल्फ्रेंड तेरी और खचा मेरा, है, हाई, हमारा पैसा, वारत लो, हमारा पैसा, वारत लो, खामोष, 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 तुम्हारा कितने थे, तस, मेरे पचास है, च दिन लाने से पैसे मिल जाएगे क्या? अरे देखते क्या हो? देखते क्या हो? ये लो और मारो! सिर्फ दस नहीं है! एक हजार पास्तो करोर ले गए! एक पिटू को ले जाने से हैं, रोका क्यों रेगे हैं आप से? अरे तुझे दिखता नहीं है क्या? अंदा हो गया है क्या? ये क्या है? खब्दार है! और वो क्या है? खाकी! ये सवाल इसने पूछो! आगया हो! आगया हो! अगली भार ये वर्दी फाड़ देंगे! अब ये बात इन्हें हिंदी में जाके समझा! ज़कैती होने वाली रात को, विट्टू गैंग के दो कर्मिनल्स ने सिग्नल को तोड़ा था! अलेक्ट्रानिक कैमरा ने उनका फोटो लिया था! विट्टू की फोटो भी हमारे भेर सारे पुलिस टेशन में मौझूद है! इस पर हमारी एक प्रेस रिलीज भी है! आर इंटेंशन इस वेरी क्लिया, विए गोइन चैच थे क्रिमिनल्स! यहां चुपकर बैटने की वज़ाए, तुम्हें मेरे साथ बहार आना था! मैं बहार आता तो तुम्हें अंदर छिपना पड़ता! मुर्ती, इन सब को बहार भेजो! इन सब का नकली पासपोर्ट बनाना असान नहीं है सर! लेकिन मैं कोशिश करूँगा! इनका अपना फोटो, गलत नाम, गलत पता, पहले ये सब तु यहां बिजवाई है! अपनी पूरी इंफर्मेशन बेजो! कौन जाएगा वहां बताओ! अपनी जाएगा अपनी जाएगा नाम सत्तार और हाइट छे फिट बैठा होगा तो हाइट केसे पता चलीगी? मैं जानता था तुम मुझसे पूछोगी, उसके पास तुम्हारी फोटो है, वो तुम्हें ढूंड लेगा और एक लेफाफा देगा, उससे समाल कर लाना है! डेबल नमर दो पर फटकावार! चल्दार यही पर है, गेट रिडी! बाट नमर डेबल पर चाहे दे! माई टू कॉलिंग, हमें बैगप चाहिए, वो इसकूल में खुच गया है, और यहाँ बहुत बच्चे है, उसमें एक बच्चे को ठा लिया है, जल्दी बैगप भेजो! जो सकतार, तुम कोई गड़बर मत करना! मुझे यहां से जाने दे! कोई गड़बर हुई तो यह लड़की मारी जाएगे! हमारे ओफिसर्स अभी आने वाले हैं, वो तुम से बात करेंगे, तुम अपनी दिवान खुन को बताना, तब तक हमें समय दो! क्या सिचुशन है? एक बच्ची को उसकी निशाना मनाया हुआ है! यह तो सिंदा है, अच्छा है कि कोई मरा नहीं है, यह कैसे गिरा सर्थ? कैसे गिरा यह? आप ने गिराया, मैंने गिराया, कैसे सर्थ? काला चश्मा उतार कर चेहरे के एक्स्प्रेशन तो दिखा? तुझे शूटिंग आती है? पिस्टॉल से तो बच्चे भी खेलते हैं, बस निशाना लगा और बिना डरे ट्रिगर दबातो बिना डरे ट्रिगर दबायेगा तो हत्खड़ी लगवा कर जेल में भी जाएगा बात्रूम में बैक्टेरिया को खत्म करने के लिए ऐसे डालते हैं सर, पोफ्यूम नहीं किसी बच्चे की जान खत्रे में हो तो बाच्चीत में टाइम नहीं गवाते हैं खत्रे को खत्म करते हैं सर, इस हाथसे के बारे में कुछ कहेंगे इसे कहते हैं इंस्टिंट सिल्यूशन बात्रूम के बैक्टेरिया मारने के लिए पिनाइल डालते हैं ताकि बैक्टेरिया मरें औने सुगंद भी आए पर वहां क्या हो रहा है वाल मिकी जी बाड़ी हटवाईए आँ, जी जाजी इस वहां होती नहीं तो बेहोश हो जाती ही चारे बाजु खुन था वगर सोचे गोली चला दी इसने वापस आते जारे मेरी आख लग गई तो सपने में प्रेसिडंट मेडल मिल रहा था मुझे लेकिन प्रेसिडंट मेडल मिलना तो अच्छी बात होती है मेरी बेवा बनकर तुम ले रही थी मेडल अपनी सर्विस में तो क्या ट्रेनिंग में भी गन नहीं चलाई मैंने कोई बात नहीं मैं चलाना सिखा दूँगा सर मुझसे गोली चलवाकर तो दिखाओ अहिंसावादी हूँ मैं आओ, बेठक लगाते हैं जिसे गाली दे रहे तुसी इक सर बेठक लगाओगे लड़कियों से लात खाने के बाद क्या लोग शादी करना छोड़ देते हैं फिर भी करते ही है न, ये केस वैसा ही है फिल्म तुमने बनवाई और पोश्टर पर जीजा जी का फोटो चपवा दिया छोड़ो भूल जाओ उस बात जिसको तुमने गोली मारी ना उसकी जेब से इसी ट्रैवल एजेंट के ट्रैवल पेपर्स मिले हैं आपको जनता की सुरक्षा के लिए रखा गया है ना कि उनको परेशान करने के लिए आप पागल हैं वो जीजा जी पर इतना भड़क रहा है और आप यहां खड़ें फ्रस्ट्रेशन इसके सर पे चड़ गई है मुझे फ्रस्ट्रेशन हुई ना तो ट्रैवल मूर्ति के आदमें को पीट दूँगा है शॉक से पीटो मैं कुछ नहीं का हूँगा तकड़े है बाप रहे मुझे पता ने था मेरे टेबल पर हाथियार भी है अरे यह क्या कर रहा है तो मेरे पीट क्यों रहे हो इन्हें पीटने के लिए वज़य नहीं चाहिए सही का यह तो मेरे ही आदमी है किसने का यह तुम्हारे आदमी है किसने का यह ऐसा क्यो कर रहा है Frustration सर, बाइक चोरी हो गई, उसी का Frustration निकाल गई पीट्टे से बाइक मिल जाएगी मिले ना मिले, Frustration तो निकल जाएगी वाल मिकी, सों चालेज है भाई Frustration सर, इसकी कम्प्लेंट लहाँ कोई नहीं लिखा है Public Frustration, तो कम्प्लेंट लिखो न यह मेरे आदमियों को पीट रहा है इसकी प्रॉब्लम भी देखो ना भई तो देख रहा हूं सर यह देख लेगा सर समझ में आ गया सर यह इने क्यों पीट रहा है यह Frustration नहीं है यह एक्शन का रियक्शन है इसे कहते हैं Realization You got it तेख लेना इसका अंजाम तेख लेना क्या सर कैसा अंजाम कुछ भी करने से पहले पाच बार सोच लेना इनको पीटने के चकर में तो तुमने पुली स्टेशन तोड़ दिया हलो अरे मुर्ती जी सर पासपोर्ट का इंतिजाम हुआ या नहीं कैसे होगा सर सतार के पास मिले मेरे लेटर हट से सब गढ़ण हो गई मैं कुछ नहीं कर सकता आप किसी और को ढूण लीजिए कोई मुझे यही रोखने की कोशिश कर रहा है कौन है वो अगर कोई तेरा सरदर्द बन गया है तो सर बाम से ही काम नहीं चलेगा इसकी फोटो यहां क्यों रखी है तुम इसे पहचानते हो घर से यहां तक इसी को तो अरेस्ट करवा के भागा है एक हजार पांच सो करोड रुपे के क्राइम में वो अपराधी नंबर वन है और तुम उसके विटनेस हो पुरे देश का पुलिस डिपार्टमेंट तुम्हें पकड़ने के पीछे पड़ा यह किसी भी हालत में देश से बाहर नहीं जाना चाहिए मुझे डरा कर रोकना चाहता है बाहर चाने नहीं देखा तुम जिद छोड़ क्यों नहीं देते यह जिद नहीं है सुर इको है तुम्हें यह रोकने का रिस्क वो क्यों ले रहा है रिस्क नहीं इको मेरे जिन्दा रहते है उसने मेरे फोटो पर माला चड़वा कर मेरा शरात कर दिया बदला लूँगा पकड़ कर दिखाऊंगा उसे मुझे कोई पकड़ नहीं सकता मैं वो रेथ हों जिसे मुठी में जितना कसो के वो उतनी ही फिसलती चाहेगी मेरी मुठी में फसी रेथ भी निकलने के बजाए वहीं जम जाती है आप होम मिनिस्टर का नंबर खुमाईए ट्रावल मूर्ती को कोई टच भी ना करे I want my passport सुनो डीजीपी ट्रावल मूर्ती को कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए ट्रावल मूर्ती से पूछताच क्यों कर रहे हो जाने दो उसे उसे दोबारा पूछताच के लिए पुली सेशन मत बुलाना ये मेरे orders है डीजीपी साब थे ये ट्रावल मूर्ती तो बड़ा महान निकला हो सके तो उसकी भरपूर मदद करो पर स्टेशन पर मत बुलाना उसे अगर हम इस बात का सबूत ले आए कि मूर्ती बिट्टू की मदद कर रहा है करती होगी तो अगर हम मधू का की कार इस्तमाल करें तो बिट्टू के टिकेट की इंफोमेशन के साथ-साथ ये भी पता चल जाएगा कि वो टिकेट बिट्टू तक कैसे पहुँचेगा और फिर हम उन्हें पकड लेंगे और की कार कैसे मिलेगा? उसके लिए मुझे दो वाटर टैंक, एक ब्लूटूथ और तीन दिन का टाइम चाहिए बरसाथ, शुरू अरे बारिश हो रही? अरे चल्दी, चल्दी, चल्दू चाय खत्म होने तक न बारिश रुकेगी, न बस आएगी रोगो, रोगो, बस रोगो, बस रोगो, बस रोगो वाल मिकी बस रुक गई, गुड, मैक्सिमम दस मिनट रोग पाऊँगा बस की रोगी सर? पोलिस ड्रिल किसलिए सर? अमलिक नी सेफ्टी माटे है अब ध्यान दीजिए ऐसे में आपको क्या करना है? मान लीजे कि ये टेररिस्ट सिर्फ मानना है बैट जाईए अगर किसी ने 420 की तो मैं इस बस के चीथर उड़ा कर 921 हो जाऊंगा सब लोग अपने मुबाइल फोल मेरी तरफ फेक दीजिए मैं कहता हूँ फेक ये बेशर्मो बाहर फेको इस पर नहीं टेररिस्ट की जान लोगे क्या? तो क्या टेररिस्ट से प्यार करना चाहिए? अब मान लीजे कि ये टेररिस्ट नहीं है अचोर छे और ये लाइटर से बस को आग लगाने की कोशिश करेगा चाकू से सब को ढराएगा तो ऐसे में आप क्या करेंगे? भाई साहब, ये क्या कर रहे हैं? एहले आग बुझाओंगा, बाद मैं हाथ काटूंगा पहले इसे बुझाओ और फिर इसे पकड़ कर पुलिस टेशन लाकर हैंड ओवर करो बाकी हमें संभालने दो, आप बैच जाओ बरसा तब रुख जाएगी रुख जा, रुख जा और मेरी बस? ड्राइवर, जी सर, नेक्स्ट टॉप पर हैं कमिशनर की बेटी उसके बस कार नहीं है क्या? रिपेर में गई है देखो, लाल शर्ट में एक आफिसर उसे वहां से बस में चड़ाएगा जब वो इशारा करेगा बस चल पड़ेगी जीजा जी, जहां के लोग इतने खुखार हुआ, बेचारे चोरों की क्या हलत होती होगी? तब भी देखो कितनी चोरियां होती है कहा था न, बस नहीं आएगी खिस्मत की बात है तुम्हें किस्मत पर यकीन है? मैं तुम्हारी किस्मत बदल सकता हूँ जो मांगोगी मिल जाएगा सच में? आज मांकर देख लो ओके बोलो आज मुझे बस से नहीं जाना ओके देखा बस भी चली गई इससे कहते हैं चमतकार चमतकार? बस को ही रोकने में हमारा बन गया है आचार चलो कुछ और मांग लो मैं बाइक पर जाना चाती हूँ बाइक? अरे बाइक कोई चॉकलेट है क्या? कि दुकान पे गए और खरीद ली? बाइक है उससे कहो रंग कमिट ना करे बस सिर्फ दस रुबए? और चुटा नहीं है मुझे भी चुटा नहीं चाहिए और क्या चाहिए पंडित जी? मुझे दो सह रुपए दो तो तुबारी गाड़ी को हरा सिगनल मिलेगा पहले श्राफिक हावल दर देगा जो मेरी गाड़ी को हरा सिगनल दोगे मजाग कर रहे हो पंडित को दक्षणा नहीं दी तो संकाट आ जाएगा आ जाएगा नहीं आवी गई हो अरसी बुक देना अगर ये वापस चाहिए तो बस टॉप पर लाल शट वाला खड़ा है उसे बाइक देदो और कलाना क्यों दूँ? इस बाइक में बम रखा है आप ही वो लाल शट वाल रहे है न आटो खुश होना अब बस बारिश की कमी है फिर से बारिश? नहीं होगी वाटर टैंक्स वापस भेज़ दिए चलो तुम्हारे ओफिस चलते वहाँ बारिश ने एक तूफान का मजा लेंगे उसके आफिस जाकर वाटर टैंक ढूड़ने की कोशिश करो पहले बारिश अब तूफान लाना है आशूंचे एसीड जाली कलाने के लिए और ये वल्डेल जाली को काट के हटाने के लिए और ये ग्लास के सलिए? थीडी एफेट के लिए और इसका क्या काम? बजबूत पकड़ के लिए ये प्लास्टिक एक्स्प्लूजिव है न? इसे किस लिए? इसे कहते हैं मौडरन जमाने का चोड़ ये सिर्फ मवाली ही नहीं चोड़ गी है तुम्हें कुछ मिला क्या? बिट्टू और मधू के कलके फ्लाइट्स के टिकेट्स बोग्ट है दुबाई, वाय मुंबाई मधू की? इस बैंक रॉबरी में उनके साथ वो भी है क्या? कैसी बते कर रहे हैं? जो प्यार नहीं कर सकती, वो बैंक क्या लूटे ही? तो फिर ट्रावल मूर्थी को पकड़ना चाहिए, वो कुछ हुगलेगा इस मचली का चारा केचुआ नहीं होना चाहिए साफ साफ बताओ अगर ट्रावल मूर्थी पर हाथ डालेंगे तो बिट्टू हाथ से निकल जाएगा करेक्ट, मूर्थी की ऑफिस पर नज़र रखते हैं हम सिर्फ बिट्टू को ही नहीं, दोनों को पकड़ेंगे करेक्ट पिज़ा सार जिसका ओडर है उसी को जाके देदो बिट्टू, मेरा पासपॉर्ट का है एक मिनटे, तुम्हारे ले फैमिली भी अरेंज कर दिया है वाइफ को लक्वा मार कया है एरपोर्ट सेक्योर्टी चेक पर सिंपती मिल जाएगी तीन बजी की फ्लाइट से बॉम्बे और रात को वहीं से दुबाई यह तुम्हारी टिकेट्स मेरी पीवी कौन है मेरे तु कही ओडर नहीं लिया मध्यो क्या हुआ तुझे क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ जाना ही खाया होगा और बेहौश हो गई अरे तुम देख किया रहे हो इसे जल्दी पर हॉस्पिटल ले जाओ यह क्या है यह तो पीज़ा डिलिवरी करने वाले की बाईग है जूम करना बॉक्स में पीज़ा होना चाहिए कपड़ा कैसे आया कुछ समझ में आया वो डिलिवरी बॉई नहीं बिड़ो है मदू, मदू कहा है वो बेहोश हो गई थी उसे होस्पिटल ले गए है कौन ला है पीज़ा डिलिवरी बॉई नहीं शिट तैट बस बिट्टू आखिर वो मदू को लेकर भागी है फीन बज़े कि उसकी बामबे की टिकेट है ब्लॉक टी एपोर्ट रभी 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 जाना कहा है ये तो बताओ रुपो अला बेश्वात हो दे स्टॉल काड़ी यहां क्यों रोक दी पर हमें तो राइट जाना है पासपोर्ट देने के बाद तुम्हारा काम खत्म अब कहां जाना है ये मैं तैय करूँगा पर दुबाई जाने के लिए बैंगलोर से भी जा सकता हूँ मैं वहीं से रात के फ्लाइट पकड़ूँगा अब मैं क्या करूँ मुर्ती लाइफ में अपनी मंजिल का पता किसी और से कभी पूछना नहीं चाहिए बल्के खुद मैं समझ होनी चाहिए रुको रुक जाओ रुक जाओ हमें राइट में जाना है तुम इतने टेंशन में क्यूं हो एरपोर्ट पर पुलिस पहले से तैनात है मुझे यखीन है वो एरपोर्ट नहीं जाएगा उसका कार नंबर है हमारे पास वो बचकर जाएगा कहां इस बार भी वही पैटन होगा सर कुछ लोग एरपोर्ट के और जाएगे कुछ लोग चन्ने हाइवे पर गोल गोल चकर घुमा के हमारी पूंगी बजाएगे और वो हमें उल्लू बनाकर बैंगलोर हाइवे से निकल जाएगा तुम इतना शार कैसे हो? क्योंकि मैं पांच मिनिट में उससे वही मिलूँगा सर वो देखिए बिट्टू के गैंग की कार्स क्या गैरंटी है कि वो बिट्टू के गैंग की ही कार है इतना चक्मा देने की बात भी मेरी समझ में ये नहीं ही आ रहा है कि पुलिस इतनी इंटेलिजन्ट कैसे होगे कि हमें ठोड़ निकलों है ये ये रभी ये लेंट ग्राफिंग मत करो प्राफिक रूल्स मत तोड़ो सामें जो अरे सामें जो भाई काड़ी देखकर चलाओ हम मर जाएंगे ये ये गाड़ो देंगोश़ शी आछोगरो सामें जो थ्लिकर चलाओ वादान जो भी मड़शनॉ सामेंत तोड़ी जो लोगत उसमें पजिलेयो उसमेफ से हमें तरहे कहां लेका जा रहे हैं भूँ का लेका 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 प्लेन नथी भरमर गया धीरे चलाओ धीरे चलाओ गारी तरकारी है मगर जान तो अपनी है ए रही एक सेकड़ के लिए गारी रोगो मैं उतर जाता हूँ खाक! बजिफ पिंदा है कम नचलाइगा! ठीड़ा रामी रामी तेरी इतनी हिम्मत तो बिट्डु को मारेगा अपको ली चला हिम्मत है तो चला जब मेरा भाईया केला था तब मेरा भाईया केला था तब तूने ही उसे बेरहमे से मरा था ना तूने क्या सोचा था तू और तेरा भाई सौ साल जेंगे साले चोर उचके तेरा भाई तो 25 साल की उमर में छोड़कर चला गया अब तू भी जल्दी उसके पास पहुंच जाएगा तू कोई जोतिश है क्या जो मेरे मौत की तारिक अब तू अपनी सारी फैमिली की लाशो को कंधा देने के लिए अपने कंधे मस्पूत कर ले मेरी फैमिली तक तू क्या पुहँचेगा इस वक्त जिस लड़की पर तूने बंदूख ता नी है वो मेरी जान है तेरी गन में दस गोलिया है एक भी गोली एक भी गोली निकली ना तो अगली गोली निकलने से पहले तुझे तरपा तरपा के मार दूँगा अबे वैसे दाने दाने पर खाने वाले का नाम लिखा होता है वैसे ही एक गोली पर तेरा नाम लिखा है और वो गोली मेरी बंदूप में है विट्टु में तेरा नाम वनिशान मिटा दूंगा मैं मार दूंगा मार दूंगा कहके मुझे धमकाने की कोशिश बत कर अगर तूने इसे खरोज भी पहुचाई तो मैं तुझे डारेक्ट रूपर पहुचा दूगा तो दपाज रिगर पागल हो गये हो क्या वो उस लड़की को मार देगा इसकी अफ़ास सुखकर मेरा तिमाग घड़ कया है तो ठीक है चला गोली चला बार दे इसको मारता क्यों रहे तू क्या मारेगा इसके अब तो तो गई साले चापर मधू अब तो यहां भीच रास्ते में हम फास चुके हैं जल्दी से गाड़ी भेजो हमारी गाड़ी जलकर खाग हो चुकी है फायर प्रिगेट भी भेजो जल्दी भेजो अब देर मत करो वो साले मुझे सडक पर अकेला छोड़ गए हैं जल्दी गाड़ी भीजवाओ बिट्टू ने लड़की किड़ा यह क्यों गी थी? पता नहीं तुम ठीक हो रवी? बिट्टू मिला क्या? नहीं सर पर नाकाबंदी की हुई है चायला तुमने उसे देखा था? आई यू शूर? तुम्हारा आप यहां रहना ठीक नहीं रवी तुम्हारी लोकेशन बदलनी होगी और वो भी एकदम पटा-पट कहां बेजेंगे सर? गोरगपूर या पटना? सर सुनामी से बचने के लिए रीन कोट पहनने का काम कोई बेवकूफ आदमी कर सकता है और आप इस वक मुझसे ऐसी बाते कर रहे हैं सर आप ज़रा कॉमन सेंस सोचिए जब चोर भागता है तो पुलीस उसे पकड़ती है लेकिन यहां मेरे साथ उल्टा हो रहा है यहां चोर मेरे पीछे बढ़ा है और मैंने पुलीस की मदद की है फिर भी मुझे भागना पड़ रहा है पुलीस को और टाइम मंगता है और कितना टाइम चाहिए? 15 मिनिट में मैंने उसको पकड़ कर दिखाया था और अगले ही दिन वो आपको चक्मा देकर भाग निकले सर आप और वो बिल्कुल ही जैस है वो पैसे के लिए किसी का भी गेम बजा सकता है और आप सैलरी के लिए अपनी पोस्ट से चिपके पड़े है अभी आपको अंदाजा भी नहीं है इस वक्त मेरे सर पर कितना जुरून सवार पाताल से भी उसे ढून कर उसके सर में इस बंदू की सारी गोलिया मैं रविंद्र नारायन का नाम सुनते ही उसकी बैंड कीली हो जानी चाहिए अगर मैंने उसे ठोक गिया नो तो पोस्ट मार्टम के लिए उसकी बॉड़ी का एक हिस्सा भी नहीं मिलेगा मैंने फैसला कर लिया है अब मैं यही रहूंगा मेरा एड्रेस पीपर में छपपा दो अब उस बिट्टू को मिट्टू का तेरे साथ क्या रिलेशन था कोई रिलेशन नहीं था उसने मेरी इंपलॉई के साथ-साथ मुझे भी किट्नैप करवाया फिर किट्नैप करने के बाद उसने तुझ अखेले को क्यों छोड़ दिया मैं अपने लॉयर से बात करेगा जिन्दा रहेगा तो लो ऐसे बात करेगा न सारे अब इसका बयान लिख लो मरने के बाद अंगुठा लगवा लेना अब इसका फंदा खोल दो नहीं अभी नहीं मरने के बाद तीन मिनिट में मर जाएगा नहीं मरा तो पैसे बापस सबढ़ गया, लाश्य अंगुठा लगवाना बहुत ही आसान काम है इसको बचाने के लिए पुलिस ने बहुत बड़ा स्टिंग ओपरेशन किया था सची, मेरे पती ने इसके ओफिस में चोर कैमरा चिपाया था इससे फोरें पता चल गया किया किटनेप हुई है अंगल, आप क्या टाइम पास कर रहे है इल, कम्बरनी वाल पैसो के चक्कर में डॉक्टर निजिन्दा रुख्खा अंगल, उल्याई है कैसी हो बेटी, तुम बहुत खुश होगी न मैं तो कहूंगा कि तुम बहुत लखी हो बेटी और वक्ट पर रवी मेरी आफिस में आ गया और उस वक्त मैं भी आफिस में मौजूद था और तुम बच गई इसे कहते हैं वक्त वक्त की बात सर, मदू कैसी है क्या हुआ, जबडायल गया मदू से मिलू ना क्या मतलम अभी तक नहीं बना कल शाम तक मुझे मंगल तूत्र रेड़ी चाहिए और बाद में बात करता हूँ लिटा, तुम मदू से मिली? तुमारे जबडे में दर्द है क्या है? हम मदू से मिल सकते हैं चलो पैंसा गया लाला भी चला गया मुझे तो लगता है रवी अब हमें भी चलता करेगा एक ही धके में यह स्कुरू तेरे टर्क और तेरे भेज़े से बाहर निकाल बेगेगा यह नमबर देख रहा है एक, रवी की सारी फैमिली मरेगी दो, फिर वो मरेगा तीन, हम इस देश से बाहर जाएगे अगर तुने मुझे तंग किया तो सबसे पहले तू यहां से जाएगा मेरे लिस्ट में चौथा नमबर मत चोड़ क्योंकि तीन मेरा लगी नमबर है तेरा एक, तो, तो, तेरा एक, तो, तेरा एक, तो, तो, तेरा अरे ये क्या सब खा गए किसी ने नहीं खाया चोर अंकल बॉटल के साथ चकना भी ले गए तुझे कैसे वालू थंडी बॉटल से उनका कुर्टा गिला हो गया और चकने के दाग उनकी लुंगी पर लग गया हाथ में दो तैंक यू बै अगर तु इतना समझदार है तो तु उसने मुझसे पंगा लिया वो पहिदाईशी गुंडा है और इसका तो ट्रेनिंग पीरेड चाल हुए तो अभी आगे तेरा गया प्लान है वेरी सिंपल सर मेरे सामने है तीन टार्गेट्स है नमबर वान पहले तो अम्मा बाबा को यहां लाना है ताकि वो सुरक्षित र आजाए नमबर थ्री इस बिट्टु को घटम करना है बहुत तंकर रखा है उसने मुझे पर तुम यह सब करोगे कैसे जनरली हमारी जनरेशन के लोग प्लान करके काम करते हैं लेकिन मेरे जैसे स्मार्ट लोग काम करते-करते प्लान कर लेते हैं सो गोल नमबर वान मम्मी हलो बोलो आप निकले के नहीं आए एक गंटे में गरीब रसे निकल रहे हैं गुड पडोसियों से कहना घर पर नजर रखें कहने की जरूरत नहीं उनके नजर दूसरों पे रहती है बाबा स्टेशन के लिए टैक्सी ले लीजेगा टैक्सी बहुत महेंगी रहेगे आटो अगर बिट्टू को तुवारे प्लैन के बारे पता चलिया तो अब बिट्टू के टट्टू मेरे घर पहुंचेंगे दर्वाजा खड़ लटाएंगे तारा ठीकेंगे पडोसियों से पूछेंगे मुझे घर की काम से फुर्सती कहा मिलती है जो दूसरों के घर में जाब कर देखू पैसों से या बंदूग से उनसे सच उगलवा लेंगे वो गरीब रच से जाने वाले हैं एक बैग दो सूट किस और तीन आदमी टैक्सी से स्टेशन गए हैं गन हटाओगे तो घर पे कॉफी पलाओंगी बाबा कहां पहुचा आप बस यूटर्ण लेते रेल विस्टे से मैं आ जाएगा राइट लेकर फॉरण एमदाबाद आ जाईए क्या एमदाबाद मगर कैसे हैं उसी टैक्सी से टैक्सी का वाड़ा के तू देगा अब मुझे किसे पैसे देना हैं एमदाबाद लेलो भी जिस तरह किसी फिल्म के क्लाइमाक्स में विलन के आदमी हीरो को ढूनते हैं न उसी तरह बिट्टू के आदमी पागलों की तरह मेरे माबाब को ढूनेंगे इससे कहते हैं प्लानिंग जी जा जी लोग तो चाकू या छुरी से भी डरते हैं लेकिन आप बम की पिन निकाल कर उस पर ही बैड़ गए हैं आपने इसे घर में रख ली और साथ में इस पर दारू और काजू का चड़ावा भी चड़ा रहें अरे भाई अब अगली बारी किस की है बिट्टू की अरे क्या सेर आप तो नशे में टागेट का नंबर भूल गये टागेट नंबर टू मेरी प्यारी मधू मधू प्लीज मैंने क्या किया है तुम मुझसे इतना नाराज क्यों है मधू उससे बढ़का कर मुझे मरवाना चाते थे वो सब ड्रामा था यार और कुछ नहीं वो तुम्हें नहीं मारता प्यार का नाटक करके तुमने मुझे भसाया ना मधू ऐसा नहीं है तुम्हें कुछ गलत फैमी हो रहे है चपल से मारोंगी तुम्हें में जुपान पर कंट्रोल नहीं कर सकते मेरी कुर्बान ही देने चले थे सर जरा ये देखे इस बहनजी टाइप की लड़की को मैंने ऐसा पठाका बना दिया और अब आते जाते सब लोग इस पर लाइन मारते हैं ए लाइन में सब तुम्हें देती हूँ समझे ना तुमसे शादी करनी है बाबी और बबलू जैसे दो प्यारे सी बच्चे चाहिए मुझे दो शरारती लड़के तो ठीक हैं लेकिन उन्हें एक चुलबुली सी बहन भी मिल जाए तो फैमली कम्प्लीट हो जाएगी तुम्हारे लिए मैंने जीन स्पेननी शुरू की शादी के बाद किस करते वक्ट चश्मा बीच में आएगा इसलिए लेंसे स्पेनने लगी तो क्या मुझ पर ऐसान किया तो हमेशा गलत क्यों सोचते है वाद दिंक इस माई फॉर्ट मदू किसकी गलती है वो यह आदमी बताएगा सर बताएगे चेक चेक खाते वक में से कान से निकाल के जेब में रखता हूं आप लोग किसी बात पर जगड रहे थे मुझे ऐसा लगा एक बार फिर जगड़ेंगे क्या आपको बुरा ने लगे तो हां आराम से जगड़िए मैं ध्यान से सुनूंगा मधू अगर सेंग अब आदमी उसे लेकर आएगा तब चलूंगी असरे खुमाने के लिए बाइक चाहिए अच्छा वहाँ जाना है क्या आपको आज ही है आप चाहे तो पोरा शेहर गुमाई है उस दिन तुमने बाइक क्यो दी थी उस दिन मुझे एक पोलिस ओफिसर ने धमकी दी के मोटर साइकल से मोटर निकल के सिर्फ साइकल ही मुझे पकड़ा देगा इसलिए डर के मारे मैंने दे दी फिर भी मुस्कुरा क्यों रहे थे मैं मुस्कुरा था नहीं, मेरा चहरा ही ऐसा है मधू मधू, प्लीज मेरी बात मांझा, उसमें मेरी कोई गल्ती नहीं थी मधू मधू मेरी पात को सुनो, मधू, प्लीज अगर बारिश ना होई होती, तो ना उस दिन तुम से बात करती और ना तुमारे साथ चाए पीती आनिका टेंकर तो यहीं पर है तुम यह क्या बड़ बड़ा रहा हो, तुम नहीं करवाई थी नू, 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 मैं कैसे बारिश चमताओ अँ, बगवान, अब पता चलावा चमतकार कैसे हुआ था पापा मेरी बच्ची क्या हुआ, किसी ने छेडा, कोई लड़का तुम्हें तंग कर रहा है हाँ, पापा देखो बेटा, जब तुम्हारे दाख में क्लिप होती थी, तब एक भी लड़के ने तुम्हें प्यार से देखा नहीं न, जब तुम पहनजी जैसा चश्मा पहनती थी, तब किसी ने तुम्हारी और देखा, नहीं देगा न, और जब तुम पर्दे वाली ड्रेस पहनती थी, तब किसी ने तुम्हारी तारीफ की है, बताओ नहीं के न, हमें तो इसको ठैक्स बोलना चाहिए, बता इनसे बात क्यों करें, तुम हो कौन, यहां के तमाशा क्यों कर रहे हो, तुम मोझे ठीक से जानते नहीं हो, मैं कित्ती खुखार हूँ, यह मेरे पती तुम्हें बताएंगे बिल्ली की तरह पंजे मारती है, फिर भी I love my wife आंटी जी, थोड़ा नारियल तेल मिलेगा देखा सिर्फ पंजों की बात सुनकर यह तेल मांगने लग गया है, तुम से डर गया है खिलोना है यह चलती भी है, अबे कद्दू, रोते वक्त खाते नहीं और खाते वक्त रोते नहीं, थोड़ा अपनी बेहन को भी खिलाया कर देख इसे, सूख कर काटा हो गई है, हवां का जोका है नहीं कि फूड़ गई आँटी, गेट पर चड़ कर बैठेगी इसका मतलब यह नहीं कि तु बच जाएगी तेरी तुम अब क्यों नहीं कहता, आइ लव माइव, आइ लव माइव, कहना अब बोलो, मधू तुम्हारी क्या लगती है? देवी समान बेटी, मतलब इसे प्रसाद चड़ाओगे और खुद खा जाओगे तो इसे इंसान मानो, अगर इसकी देखभाल में कोई कमी होई ना तो दर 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 सब उतार दूँगा और मधू, I love you, मुझे भी तुमसे बहुत प्रसाद प्रसाद बाद में मिलता हूँ क्या तुम चानती नहीं कि मैं कौन हूँ, अबे तुझे नहीं पता तु कौन है, या अधास कमजोर हो तो गले में आइकार लगा कर घुमा कर तुम क्यों पकड़े गए? नकली पासपर्ट बनाने के चक्कर में तु इसमें गलत क्या है? ये तो कला है, कलाकार को भी पकड़ते हैं क्या? तुमने क्या किया? मैं तो बस एक मा की इच्छा पूरी कर रहा था मा की इच्छा? हाँ, एक मा अपने बच्चे से कह रही थी, बीटा बाहर में जावरना गबर पकड़ लेगा बच्चे ने बात नहीं मनें, और बाहर चला गया अगर उस वक्त कब बाहर ना होता, तो बच्चा मा पर यकिद नहीं करता मौका देखे, मैंने बच्चे को उठा लिया लेकिन भलाय का तो जमाना ही नहीं रहा, उसकी मा नहीं मुझे पकड़वा दिया कहने लगी बच्चे को किड्नेप किया है अबे, यू प्लेट घिसने से दिवार में छेद नहीं होगा कल तुझे जेल में शिफ्ट कर देंगे, वहाँ जाकर कैदियों के जूटे बरतन घिसना समझा इंस्पेक्टर, आप क्या है, मुझे प्लेट पेपर और एक दरजन पैन चाहिए किसलिए, आत्म कथा लिखने के लिए, किसकी बे, अरे, गांधी जी, नहरु जी ने जेल में अपनी आत्म कथा लिखी थी वही पड़े लिखे थे क्या, मैं नहीं हूँ, हाथ के सफाई में मैंने पिएसडी किया है, मैं अपनी कहा नहीं लिखूँगा, चलो, समन भिजबाओ अवलदार, ये कालिदास की अउलाद के लिए पैन और पेपर लेग रहा, ये महाच और अपनी आत्म कथा लिखेंगे सर, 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 आप क्या है रहे? एक कप चाय चाहिए, सर, अबे तेरे बाप का घर है क्या? मैं यहाँ का दामाद हूँ, सर, जेल को सस्राल केते हैं, अवलदार, ये ऐसी पकाता रहेगा, चलो, हम लोग राउंड अप करके आते हैं आप चलिए, सर, पीछे-पीछे हम भी आते हैं रास्ता साफ है, निकल लेते हैं ये क्या है? फोन है वो कौन था? मेरा चाहने वादा इसे देने के लिए इतना स्टाइल क्यों मारा उसने? रजदी कान की फिल्म में बहुत देखते हैं ये लो, पकड़ो, शाम कोई से मुझे फोन करना, मेरा फोन नमर इसमें है तुझे पूरा यकीन है ना कि वो उसी फोन से बात करेगा? हो कट कह सेर, वो उसी फोन करेगा अगर कहीं और से फोन किया तो बिट्टू को ढूढ़ना मुझकिल हो जाएगा रवी जिन्दा बच गया है उसका मारे पिना मैं चैन से नहीं बैटूँगा रवी तक तू नहीं पहुच पाएगा वो अपनी जिन्दगी से तंग आकर खुदी तू से चूँ नहीं सकता मैंने तुझे आदमी दिये, फिर बैन दी, फिर क्रेन दी और लाख लाख रुपए दो बार दिये तुझे नकली फैमिली तक बना कर दी और फिर पासपोर्ट के लिए लाख को खर्च किये वो सबलक इस राज को छुपाने के लिए सत्तार की फैमिली को हरजाना दिया तब जाके इस बावाल से मेरी गर्दन छूटी और तुस्ते पेरपोर्ट जाकर एक फ्लाइट नहीं पकड़ी गई मैं तुझ पर डेड़ करोड रुपए खर्च कर चुका हूँ ये लो ये मेरे लिए फिजूल खर्ची और तेरे लिए बोनस चीरो यह सिर्फ पेपे बेबे मेमे कर सकती है और किसी काम की नहीं है अगर मैंने रवी को लगाया होता तो वो 15 मिनिट में बैंक लूट के यहां बैठा होता एक 25 साल के छुकरे ने तुझे छटी का दूद याद दिला दिया है साले तू तो जाके उसके तलवे चाट विशर्मों की तरह बैठा है जब किसी पत्मी के सामने पराय मर्द की तारीफ करो तब उसके पती को कैसा लगता होगा इसके सामने तुने रवी की तारीफ की, मुझे भी वैसा ही लगा पेपेबे मेमे में हां, जानते हो मैंने क्या का, कि तुझे मार दोंबा हैंडी कैप है वो, सुन नहीं सकती, सौरी बोल माफी मांग अगर मैं सौरी बोलूगा, तो वो सुनेगी कैसे मुझे, मुझे बचा ले, बचा ले दिल तूटा है मेरा तुझे बचा के मुझे क्या मिलेगा? पैसा! पूरे बंदरा सो करोड वो मैं तुझे देदूगा, मुझे बचा ले वो चो चुराय थे? हाँ वो पैसा तो चल किया था ना? नहीं, सिर्फ ट्रक जला पैसा पहले ही हटा दिया गया था पैसा काँ चुपा है? कहाँ है? बता परना ये मर चुका है बिट्टो फोन करना है, कर रहे है वो शायद मुबाइल इस्तमाल नहीं करता इस दिये ट्रांस्मिटर लगा दिया सर मैं ट्रेवल मुर्ती बेल नहीं मिली, इसलिए जेल से भागाया यहां बहुत गड़बड है बिट्टो को बहार भीजना बहुत मुश्किल है पहले तो ये जान लो कि तुम किस से बात कर रहे हो हो मुर्ती बिट्टू? पर वर्दराज जी वो तो आउट ओफ ओडर हो गए है अरे, कितनी मुश्किल से तुम्हें लोक अप से भागा हूँ तुम जूट अच्छा बोलेते हो नहीं सर, मैं सच कह रहा हूँ जसादमी ने तुम्हें भागाया है जसादमी ने तुम्हें पूर्ट करने पर वजबूर किया है उससे बात करनी है हाई रविंद्र नारायन यूर फ्रेंड बिटू हीर हाँ, हाँ, हाँ आई यू विस्ट में तुम्हें छोटी से कहाने सुनाता हूँ मेरे बापा एक दिन लाला के नाखुन काट रहे थे और गलती से लाला को चोट लग गई मुझे बहुत बुरा लगा क्योंकि लाला रो रहा था वो दर्द से चिला रहा था पापा ने मुझसे दवाई लाने को कह मैं दोड़कर अंदर गया भाई का खुन देखकर मेरे रासों निकल आया दूसरे दिन खबर मिली कि मेरे बाप का खुन हो गया उसके बाद लाला कभी नहीं रोया पर एक बात कोई नहीं चानदा यहां तक ही मेरा भाई भी नहीं कि वो खुनी मैं था लाला के खोन की वज़ा से पपा की चांट गई अब तेरा क्या होगा ये शायद यम्राज को भी नहीं पता देखता हो कि तुम कितने समझदार हो चलो चाई पी कराते हैं कैसे आदमी हो तुम वो सीधे सीधे वार्निंग दे रहा है और तुम्हें डर नहीं लगता तो अब क्या करना है इस बिट्टू नाम के ट्यूमर को हटाना ही पड़ेगा और इसकी सरजरी मैं करने वाला हूँ वो इतने खुंखार अदमी है तुझे उससे डर नहीं लगता मुझे उसकी फिकर नहीं यह बूल जा उसे मैं अभी उसे मार सकता हूँ वो चिलाता है और मैं नहीं यहीं फर्क है मधू अंकल वो मधू है ना अरे यार यह लड़की इतनी दुबली है चश्मा लगा के भी ने दिखीगी अंकल उस दिन गुस्से में इसने मुझे क्या क्या नहीं का आज मैं उसका बदला लूँगा ए ए मधू चल लो मधू मधू लीज प्लीज प्लीज रुको ऐसे क्यों भी हग कर रही हो जैसे तुम मुझे जानती नहीं हो नहीं जान मैं यह भी नहीं जानती कि तुम्हारा प्यार सच्चा है या नहीं तुम्हारा नाम भी रवी है एए वाट आ यू सेंग मधू अल लॉव यू ना हुआ यू तुम्हें मेरा बैक्राउंड चाहिए ना मेरा नाम रवी बाबा का नाम नारायन शास्त्री मा का नाम मधू बाला चोटी भेन का राजी जराई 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 सीता राम का घर आखिर है किदर हम तीन गंडे से गोल गोल खूम रहें पापा आप मधू यह मेरे बाबा है क्या टाइमिंग है तुमारी कहीं जिपा कर अखता क्या ने डायलोग खतम हुआ नहीं कि कार की एंट्री होगे यह सच मुझ मेरे ममी पापा है यह बड़ा यह तो एक नंबर का जोटा है तुम्हें तो समझोनी चाहिए यह आखर है कौन किसी अंधे को भी यकीन नहीं होगा कि यह तुम्हारे पापा है शकल भी नहीं मिलती तुम दोनों की यह मुझ पर गया है कान खोल कर सुनलो यह मेरा बेटा है और यह बेटा है और इतना भी चीप नहीं है कि अपने माबाप भी बदल ले तुमने तो बड़ी आसानी से कह दिया कि हम लोग एक परिवार नहीं है तुम्हारे मानने ना मानने से सच नहीं बदल जाएगा कान खोल कर सुनलो यह मेरा बेटा है और यह बेटी अगर तुम हमारे घर की बवव बनी न तो इससे बचना काटने को दौरती है खुबसूरती के साथ खुंखार की है सीथा राम का घर की तरद राइट से सिधा जान मदू, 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 रुको, यहीं रुको, पकड़ो इसे, यह किसलिए? पेपर वेट है, यहां वाँ फुर्दक रही हो न, तुम्हें एक खड़ा रखने के लिए लाया है, मेरी बात सुनो न, मदू, तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो, सच्छी, मै चाहता हूँ, तुम मुझसे शादी कर, रानी बना के रखूँगा, एक और जरूरी बात, थोड़ी सी रिसकी बात है, तो अपनी सेफटी के लिए वजन बढ़ा रहा हूँ, मदू, मुझे तुम्हारे प्यार में अजीब-जीब सपने आते हैं, मैं देखता हूँ कि हम दो कितनी नक्चडी है वो, वो तुम्हारी होने वाली भावी है, जरूर इसने कुछ किया होगा, तब ही वो भड़की हुई थी, तुम सिधा बेडरूम के अंदर क्यों गुझ गई, बोलो क्या सोच रहा हूँगे, मेरे घरवाले आ रहे हैं, हमारे रुष्ति की बात करने, यहां पर, वो लोग यह नहीं जानती की लड़का कॉन है, पापा को तु मालूम है, उस खूखार मां से तुमने पटना, मुझे पागल कुत्ते ने काटा है, जो उनसे निप्टूंगा, तुम जानती हो ना कितनी खडूस है वो, एक तो तुम्हारी को नहीं जानती हो, अगर उन्होंने तुम्हें ऐसे कपड में देख लिया ना, तो वो मेरे सारे कपड़े उतार देंगे, कपड़े उतार देंगा, बोलो ना, जानू, बोलती बंद हो गई, एक्चुली, कुछ कहो ना, प्लीज कपड़े पहनो, मेरा गला सुख रहा हाए, तुम्ह से आँ अए, तुम्हा क्या कर रहे हो? तुझा है, मैं तुझसे मिलने आए हो, एक तेरी बेटी के लिए क्या आया हूं मैं, ए आउंटी, तु चुपचप इसकी शादी करवाना चाहती है ना, दू क्या एक, ते हाँ और ये पुलिस वाले का घर है, जाओ यहां से, अच्छा, तो दूला कौन है, यही है ना, हाँ, कौन ये, नाकनक्षा अच्छा है, हाँ, रवी, साड़ी वाली पे मेरी प्यार की गड़िया डग गई है, उधर रेट्स सिगनल मिलेगा, वो मेरी सास बनने वाली है, सौतेली सास का हो, क्या, कह रहे हैं आप, शायद इस से तेरी शादी में अरचन पैदा हो, तेरी शादी की बाद में से भागारे जाओगा, मुझे लड़क आपकी बाते सुनकर, मेरा रूम रूम खुश हो गया, आगे बुली, हम तुमें कैसे लगे, पाँ उसे सर तक स्वर की अपसरा लगती हो, वैसे तुम करते क्या हूँ, चोरी मेरा काम है, तभी तुमने मेरा दिल चुरा लिया, माल डाला रहे, यस, यहाँ देखो, आखो में आखे डाल कर प्यार करो, यस, समाज हमारे रिष्टो को माने या ना माने, मैं आज और इसी वक्त सब के सामने, इसे हमेशा के लिए अपना बना लूँ, तेरी तो, चोड़ना, पगला गई हो क्या, यहाँ लड़की की शादी ताय करने आई हो, औ यही तो होने वाला दामाद है, लड़का तो मैं इसका लगता हूँ, यह तो नोकर है, वो है हमारा दामाद, मुझे नहीं मन्जूर, क्यों, मेरी शादी एक बुढ़े से हुई है, तो उसकी शादी भी बुढ़े से होगी, यह क्या किया तुमने, जिस कुलाब से काल को कार पर्क मत कर, मैं अभी आता है, ओके, हाई रवी, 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 अब जल्दी जाने नहीं दूगा, आओ, ने, मुझे जाना है, अरे, कुछ खा कर तो जाओ, फ्लाइट का टाइम हो रहा है, क्या बात है, आज पूरी फैमिली एक साथ है, आज रवी की सगाई हो रही है, कंग्राइक्स रवी, ठीक है, अब मुझे चलना चाहिए, वहां पहुंच के फोन करता हूँ, ओके राजा, सर, रुकिया, मैं इनको छोड़ कर आता हूँ, सर, हमारा केस कहां तक पहुंचा, ये केस दिन बदिन पेचीता होता जा रहा है, मिनिस्टर साब के साथ भी बातच जालो, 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 जालो अहां है रवी कोईसी हा है तो हुआ। मेलो उस जातने सेसे को जाया ने पिल गिलोगों। कर जाया कि कउला як scoff? मेलो हनु जै जालाओ। जै कि दो किसी का बताया तो थो आप धो जाला हुआ। जाया जाया... जाया बढ़ जाया जाया... कर दोजय कर तक सान तुमर के दुम को कर दो कर दोब कर दो झालो प्रुट लुट ने सो दो कि अुट है कि औक खूज जा, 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 जो ज़र जिड़ो जर भगचा नहें ज़र। राप्मी जा हो मंझी राप्य। राप्य। भाइया राप्य। ऱाप्य। जाने दर हमें बेटा ठाल ठाल अब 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 अ ब कर अब躾 लिए बहुच कि दए, बहुच कि द्रा Simple बहुच क्यांकि वाविंश बहुच कि भीकु उन हो, बहुच कि यह उन हो यह缝 जो, आज है दो मैं हॉ इड पसे दइ कि खौड़ं का तुझ्जा है अरे क्या हो गया इने भुंग आदा रभी तुने डेप भाबा कोली चलाए था थोड़ था अरे अरे उस्से चौड इनने हॉस्पिटर लेकर चाले है तेरे बाबा बच सकते हैं उन्हें अस्पिटल ले जाओ जल्दी अरे एपुलेंस को बुलाओ रवी जो दिया यह क्या हो ग्या हो ग्या हुश्ट सर बाबा आप घबराये मत कुछ नहीं होगा तुम तरह यहां हो देखो रवी क्या मैं बात कर रहा हो ना रवी एसी पी की उस कार में जो बम था उसका ट्रिगर इस फोन में था यह फॉर्मालिटी है पूछताच के लिए तुम्ही ले जाएंगे चलो पर मेरे बाबा को इस वक्त मेरी जरुदा में हूँ ना सब संभालूँगा चलो तो रवी कहा है रवी हास्पिटल चलते हैं क्या हुआ सर उन्हें कुछ नहीं हुआ मेरे बाबा कैसे है सर कहा ना उन्हें कुछ नहीं हुआ देखिए मुझे सच बताए प्लीज रवी चलो रास्ते में बताता हूँ यह आपका दामाद है जो एसे ले जा रहे हैं यह एक मुझ लिख दो कि मैं अपनी गैरंटी से अपने बेटे को ले कर जा रहा हूँ, चलेगा, आव बिटा राची तुम्हारे बाबा तुमसे मिलना चाहते हैं, बीपी बहुत फ्लक्चुएट कर रहा है, अपने गिरफतारी के बारे में उन्हें मत बताना, हालत बिगड जाएगी उस रोज अगर तुमने दस आजार रुपे ना लिये होते, तो मैं सुकून से बच्चों को टूशन पढ़ा रहा होता, तुम्हारी मा रसोई में पकोड़े तल रही होती, बेहन टीवी देख रही होती, असली कमाई तो वही थी बेटा, वो तुम्हारे एक लाख रुपे स लाख गुना बेहतर थी, साट किलोलीटर से ज्यादा स्पीड से भागती होई ट्रेन, प्लेटफॉर्म पर रुकती नहीं, ये बात तुम जानते हो, फिर दो गंटे में दस हजार का एक लाख बनाने का लोजिक क्यों ढोन लिया बेटा, कोई भी बेंक दस हजार का एक चाहता है, जब भी सोचता हूं तुम में और बिट्टो में कोई फर्क नजर नहीं आता, तुम्हें लाख चाहिए था, उसे करोड चाहिए था, नमबरों में बले फरक हो, मकसद में नहीं था, नहीं बाबा, बात बुरी लग गई, अच्छा बताओ, तुम से एक बार गलत एक बार धर्मराज ने जुआ खेला था, तब खुर खित्र की लड़ाई होई थी, उस राद दस हजार के तुम्हारे जुए ने तुम्हारी जिन्दिगी को मौत के करीब पहुचा दिया, जा, शुद्ध करो, और सुनो, मेरे पांच लाख रुपियों के लिए नहीं, मेरे जैसे साधारन, टीचर, क्लर्क, सुपरवाईसर के लिए जिन्दोंने बेटी की शादी के लिए, बेटों की पढ़ाई के लिए, रिठार्मेंट के बाद घर बनाने के लिए पैसे जमा किये थे, वो उनके सपनों को पूरा करने के लिए थे, उनके लिए चाँ, और पूरे एक हजार पात्सो करोण लिकरा, और तब तु कहने हो, तेरा मकसद बिट्टू से अलग है, मैं ले आऊँगा, शहर के पूर्व MLA और कोपरेटिव बैंक के जैर्मन वर्टराजन जी का उनके फार्म हाउस पर मर्डर कर दिया गया है, इस केस के बारे में तुम फिक्र मत कर एसीप के मर्डर केस से मैं तुम्हें छोडा लूँगा, ऐसा नहीं होगा, क्यों? क्योंकि वो मरा ही नहीं है, मरा नहीं? जब एसीप हमारे घर पर आया था, तब उसने फोन पे क्या कहा? कार पार्क मत कर, मैं आभी आता है, मतलब कार में ड्राइवर था, आप कहते हैं, ए कार में दो बॉडिस होनी चाहिए थी, कितनी? दो, और कितनी थी? एक ही थी, मतलब जो गया वो? ड्राइवर था, जब हम बाहर निकले तो जानते हैं, उसने मुझसे क्या कहा था, मिनिस्टर साब के साथ भी बाद सीच सेल रही है, वर्दराजन कल ही मर चुका था, और ये जब हम डंपयार में पहुँचे तब उस एसीप राज को पैसो का कोई सुराक मिल गया होगा, अगर मेरा शक जही है, तो एसीप उसी रात को पैसे निकालने के लिए डंप्यार गया होगा, और उसे जरूर वो पैसा मिल गया होगा, बिट्टू जब बाहर आएगा ना, हम सब मिलके बराबर बराबर भाट लेंगे बिट्टू की तो आप इलाशित जेल से बाहर आएंगे यह सारा पैसा अपना है लेकिन बिट्टू जेल से फरार हो जाएगा यह उन्होंने सोचा नहीं था वर्द राजन और एसीप के इस गेम के बारे में बिट्टू को पता चल गया होगा इसलिए उसने वर्द राजन को खत्म किया तो उसने एसीप को क्यों छोड़ दिया? पैसों के बारे में एसीपी जरूर जानता होगा और वही बता सकता है पैसा कहां चुपाया है इस बॉम ब्लास्ट में उड़े परखच्चों की वज़े से तुम्हें पता चला की विलन कौन है लेकिन एसीपी और वर्द राजन आपस में मिले हैं ये बिट्टू को कैसे पता चला? जैसा मैं सोचता हूँ बिट्टू बिलकुल वैसा ही सोचता है लेकिन इस वक्त उसकी सोच मुझसे 24 घंटे आगे है वर्ना आज बाबा हॉस्पिटल में ना होते राजी किडनाप ना होती और मैं लॉक अप में ना होती सर मैं उस कमीने को छोड़ूँगा नहीं काट के रख दूँगा उसे पर कैसे? पर कैसे वर्नाप करो अख वर्नाप साथ झाल झाल एक हजार पांचो करोड मिटू मेरा आधा हैस्सा कभी देगा अभी देता हूँ पैसा ले चा रहा था बोजह ही नहीं समाल पाया कोटे इससे हमें एक बात समझ में आती है पैसा चुराने से स्यादा पैसा ले चाना मुश्किल है मरें क्यों कै बिट्टू को फोन कर ये इस वक्त क्यों फोन कर रहा है वो नहीं कर रहा है कोई करा रहा है तीन कंटेनर मगाओ और पैसा एक पर लाद दो उस इससे पहले कि वो समझे कि पैसा किस कंटेनर में है शिप पिलाग के देश से निकल जाओ और तुम इंडिया में एक तुट्टू कोरिन एरपोर्ट है अजीब ना हो मैं न वहाँ से श्रीलिंका दस मिनिट दूर है तुम पैसा लेके शिप से जाना और मैं फ्लाइट से जाओंगा फिर इस लड़की का क्या है इससे तो दिव्यानी संभाल लेगी कॉल ट्रेस के हिसाबस को किसी इंडर्श्ट्री ले रहे कि गोडाउन के आसपास हैं अगर वो फोन उठाता है तो सही जगा का पता चल जाएगा हमें फॉरन वहां पहुचना होगा वहां जाएंगे अभी निकलेना तो भी आधी रात को पहुचेंगे तब तक तो वह देश छोड़कर जा चुका होगा हेलिकॉप्टर से जाएंगे हेलिकॉप्टर भाड़ा कौन देगा उसका है बैंक के लुटेरे फ्लाइट और शिप इस्तवाल करते हैं तो हम पुलिस वाले हेलिकॉप्टर नहीं ले जा सकते हैं हमें एरपोर्ट में कौन गुसाएगा एक आदमी है वो कौन आपका दामाद वो पाइलट है ना मुझे मारा तुने छोड़ूंगा ने तुझे इस मामले में मेरा कोई हाथ नहीं वैसे घर चलोगे तो मेरी बेटी मरमपट्टी कर देगे ना मैं तुम्हें जानता हूँ ना तुम्हारी बेटी को हो गई तसल्ली लाखों में एक जमाई मिला था तुम्हादी ना शादी इसके ओकाती क्या है ये हलिकॉप्टर का ओना रहे क्या है तो ड्राइवरी बस बहुत हुआ तारू मोडू मंद राख ये है आपका नबर वन रिडियो स्टेशन रिडियो मेची 98.3 FL मै हूँ चेक पटागरू पूरे शहर में उन्हें ढूनेगे कहां इंडस्ट्यल एरिया से पोर्ट के और जो रोड जाती है उस पर पैचानेंगे कैसे इतना पैसा तो किसी कंटेनर में जाएगा वो रहे है पर यहां तो तीन कंटेनर्स है इन तीनों में से पैसा किसमें होगा सिंपल है सर पैसा काफी है वजन भी ज्यादा होगा कंटेनर के टायर दबे होगा औरेंज वाले कंटेनर में हो सकता है वो कहां जा रहे है उस पर नजर रखिए एक बारा मुतर जाए फिर बताता हूँ लेकिन तुम्हारी बहन उनके कबजे में है सर पैसा पोर्ट पहुचने तक वो मेरी बहन को कुछ नहीं करेंगे पाइलट डाउं देख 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 रोट पर देख रहा है सर सुनाई दे रहा है यहां बोलो रभी औरेंज कंटेनर का पीछा कीजिए देख यहां किस तरफ जा रहा है इस्ट की तरफ जा रहा है ड्राइवर कौन है भनुश कोटी भनुश कोटी तब तो पैसा उसी में होना चाहिए छोड़िये का मत उसे पोर्ट जाने से तुम रोकोगे कैसे वो मुझ पर छोड़ दीजे हेलो कहा है तू बीच रास्ते में हूँ एक्जाक्टली कहाँ पर है गाड़ी बन पड़ गई है सेंट अलफान्सो स्कूल के बाहर हूँ मेरी बात सुन जल्दी से जा सेंट अलफान्सो स्कूल की फाइनल बजा दे और क्यों जैसा कहता हूँ वैसकर अरेंज कलर का कंटेनर पहुंच गया हूँ पाहुंच गया बच्चे रोट क्र रोट प्रास कर रहे है रोड ब्लॉग है आर ट्रक भी रुगया अब अभी हो घुमा रहे ए लेफ जा रहरे है राइट जा रा अपना कोई दोस्त है अरे पिंटु होगा ना पिंटु वहां पर कार वीपर कर वा रहा है तोड़ी दर पहले मुझे मोहमद के गैरिश पर मिला था मुहम्मद पर चाय फैक मेरे उपर चाय फैकी सर यहाँ पर लोग चाय से लड़ रहे है बहुत भीड जमा हो गई मैं अकला नहीं समान सकता और फोर्ट बेजी है फॉरण वो ट्रक लेप जा रहा है ये राई जा रहा है यूटर लेकर राइट में जा रहा है अगला गाना हो फिरो उसकी तरफ से निलो पर के लिए वो बहुत तेजी से जा रहा है रवी दस मिरट में वो फ्लाइओर पर पहुच जाएगा और वहां से वो बिना रुके पोर्ट चला जाएगा रवी अब क्या करें उससे रोपता हूँ क्या पूरा टाइम रेडियो मिर्ची सुनता रहता है रहने वे मुझे रेडियो मिर्ची पसंता है कहा है तू? स्टूडियो में हूँ ट्राफिक अपडेट में बोल दे कि पोर्ट वाले फ्लावर पर ट्राफिक जाम है पर वो रोड तो खाली है तू कभी जूट नहीं बोलता गया मिर्ची लिसनर्स की ट्राफिक अपडेट पोर्ट को जाने वाले फ्लावर पर हेवी ट्राफिक है तो अगर आप उस रास्ते से जाएंगे तो आप पन सकते हैं और अपनी मंजिल पर पहुँचने के लिए लेट हो सकते हैं वाई ये सुनते आग लगाना सिर्फ 98.3 ने योगने चीपा है ये ये तो कंटेनर राइट में घुमा रहा है तुम उसे कहा ले जा रहे हो उसे उसकी सही मंजिल पर पहुँचा रहा हूँ स्टीरिंग तो उसकी हाथ में मगर ड्राइविंग मैं कर रहा हूँ कर ड्राइव वाईव। बोत पुछ गे किया यह तो वही पहुँच गया जहां से इसने पैसे चुराए भे यही हमारो पहुच लागे भागे तरे करोड़ में से एक भी पैसा तु नहीं ले जा सकता अब तु रुख तु रुख मैं जाया में रभी में अब तहां जा रहे हो बिट्टू आप पोर्ट की तरफ जाएगा ना वही दी एंड करूंगा उसका रभी रभी मैं पोर्ट चलो पूर्ट चलो यह ओटो नहीं है कि कहीं पर भी चार नो अब चलो बिटो, तुम्हारा आदमी नहीं आया थनुश कोटी मैं पहुंच रहा हूँ कआँग yell का दुम्हारा का दूम्हार काँग お mail यह उतके समय को इह! केल से कारर अशनल कर दो का! लोची हैत सलो.. प्यांसे अरे अब आओ अरे अब आओ अबेर खबरदार उसे नीचे उता रहा तो मैं उसका फैन हूँ वो हमेशा टॉप पर ही रहेगा अरे हाँ स्लो, स्लो, स्लो अब आचा, आचा, आचा अब आचा अब आप से शाबश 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 अचा अचा थोड़ा सा, थोड़ा सा अचा आपे चल्ली करना आप पहाँ पढ़ूँगा ने पकेड़ लिया अचा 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 कि अउड़े कि अच्छी में अच्छा लॉटे के अच्छा जो कर सुछ गए नए अस्तमा भी इसको तैंक यू मारे का पुछे इंसान के जिंदेगे इतनी आसानी से नहीं मिलती है हमारे जैसे लोग लड़ते नहीं बाहुत करते हैं मुद्धे पर आते हैं विवल सिट इन टॉक ए इस आले को मार दो अरे बाबा माफ करो जो मन में आए वो करो मैं तो चला मैं जा रहा हूँ माल डाला जब उसे बात करनी थी तो कॉली क्यों चलाई दर दो देखो जाने दो मुझे जाने दो तुमारी बेहन का है मैं बताता हूँ मत बता कोई जरूरत नहीं है मुझे गुसा मतला अता माच जाने आज की शाम इस शहर की जैसे ही पहली लाइट चले की तेरी बेहन मारती जाएगी मरवा दे पागल हो गया तू मैं जूट नहीं बोला हूँ तू उसे मारेगा मार उसे मार ज़र मार ना क्या है जिसने भाई को है उसे गुसा होने का हग भी नहीं है वो तेरी बेहन है फारक नहीं पड़ता वो तेरी सोदेली बेहन है नहीं मैं तोड़ा येडा हूँ मेरी सटक गई तो सामने वाले को नहीं छोड़ता मिल गया पकड़ लिया ओफिसर मुझे इसे बचा गबरा तो नहीं गबरा तो नहीं हूँ आभी क्यो मुझे बचा लूँ है सर ये मारतेगा मुझे अरस्ट मी अरे रे हतकड़ी लाना तो भूली गया कच्चे का नाड़ा भी चलेगा मैने बगूँगा इस कच्च्रे को जेल में संभाल के रखने का क्या फाइदा है सर पहले इसे कपड़े दो इत्वार को ओमलेट दो बुधवार को बिर्यानी दो गवर्मेंट के खर्च पर आश करेगा मैं प्योर वेजिटेरियन हू सर मारना मत वरना फस जाओगे बॉड़ी मिलेगी तो फसूंगा ना सर मचलियां खा जाएंगी हमारे अलावा किसे पता चलेगा मैंने आज तक कभी जूट नहीं बोला एक गुली दो आदमी बहुत नाइंसाफी है गबराईये मत सर आपकी बेटी के लिए इससे अच्छा लड़का ढून कर लाऊंगा अरे एक नंबर का बेर है इसे बोला तुने इसे बोला खुटा इस कमीने को मारने पर तुम्हें कोई मेडल नहीं मिलेगा छोड़ दो इससे मुझे अपनी कोई फिक्र नहीं है इसे नहीं चोड़का मैं तुम मेरे बड़े बेटे जैसे हो बचाये सर नेरी बात मारो छोड़ दो इसे फेग दो ये गंद इस कमीने के लिए रूल्स नहीं है शरीफ लोगों के लिए रूल्स बनाएं शान्त हो जाओ रवी रवी जुक्याओ या बिट्टू अब आपको मेडल मिलेगा सर मेडल मिले या ना मिले अगर मैं इसे नहीं मारता तो ये तुम्हें मार देता ऐसा नहीं होता सर उसकी गन में गोली भी तो होनी चाहिए ना इसका मतलब वो गन खाली दी खाली गन फेक कर ड्रामा कर रहे थे तो क्या मैं इसे मार कर जेल चला जाता है? सोच भी कहसे सकते हैं अब कहाँ? बहन को बचा हेलिकॉप्टर की आवाज से कहें वो तुम्हारी बहन को नुक्सान न पहुंचाए गबराईये मत सर वो गूंगी बहरी है इसे पकड़ी कामाईंगे क्या? राजी, मैं हूँ तुमने उस जवान लड़की के बनले मेरा हाथ क्यों थाम लिया? एक खुबसूरा जवान लड़की और इस बुड़े के हाथ में कोई फर्क नहीं क्या? क्या बहुत रही है? ऐसा क्यों क्या? एक तो तुम्हारी जान बचाओ परसे तुम इते ने से क्यों आए? रवी, रवी, देखो, देखो, गोली मच चलाना मैं एक चोटाता, नननाता, प्यालाता बत्ता हूँ और वो रवी बड़ा बदमाश है रवी, रवी, मूंगफली खा लिए हाथ में रखिए वाइडा, आ कई तने सिंग डाना खावानों टाइम लागे छे? मूंगफली उसके मूँपर मारिये ठीक है गनवाला हाथ पकलिये ये तो बहुत स्ट्रॉंग है रे एक का मारिये न अब खड़े क्यों है? अब मुझे जरा ये बताओ कि तुमने ज्योतिश कहां पड़ी है तुम्हें कैसे पता चला कि तुम्हारी बहन यहीं होगी? बिट्टू नहीं तो बताया था आज कि शाम इस शहर की जैसे ही पहली लाइट चलेगी तेरे बहन मारती चाहिए इस शहर की शाम की पहली लाइट है लाइट हाउस इतनी टेंशन में भी तुम्हारा दिमाग कैसे चलता है? एक्जाम के सवाल का जवाब तो हर कोई देता है लेकिन असली हीरो वो है जो जिन्दगी के जवाब देता है ब्रवे बीटा, आज इंटर्व्य है सैलरी कितनी होगी? शायद पचीस हजार उसे साथ से एक लाग कब तक कमा लोगी? चार महीने में और दो घंटों में एक लाग कमाने पर क्या होगा? प्राबलम होगी बाबा हो वक अच्छा है, अब जाओ पांच हजार के लिए थैंक्स और देखना एक घंटे में पचास हजार बना के लाओंगा पांच हजार मिल गए? ये देखो ये पैसे नहीं साप है, छोड़ दो इना कार्ट खाएंगे मेरी मानो, इन्हें वापस कर दो सौ रुपय लेकर शाम को पिक्चर देख लेना एश करो और हमारी कहानी का हीरो लपु जणना सारा पैसा लोगों में बाट कर अपने खर लोटाया और फिर से बस की लाइन में खणा हो गया इसके आगे की कहानी हमारे अगले भाग में सुनिए तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए नमस्कार